अभी तक हमने साइकिल के काफ़ी सारे ब्रेक्स को देखे हैं, caliper brake, V brake, mechanical disc brake, लेकिन आज के इस वीडियो में हम आपको साइकिल के लिए hydraulic disc brake दिखाने वाले हैं। डिस्क ब्रेक कैसी होती है, उसकी क्वालिटी कैसी है, आप कहां से Purchase कर सकते हैं, या फिर hydraulic disc brake Purchase करने टाइम आपको कौन-कौन से बातें ध्यान में रखनी चाहिए। दरअसल बात क्या होती है कि कोई भी हम लोग साइकिल को Purchase करते हैं मार्केट से, हम एमटीबी की बात कर रहे हैं, तो उसमें पहले से हमें ज़्यादातर केस में एक डिस्क ब्रेक इंस्टॉल मिलता है जो कि मैकेनिकल डिस्क ब्रेक होता है। उसकी भी पावर और परफॉर्मेंस की बात की जाए तो सही होती है, लेकिन जो hydraulic disc brake होता है उसकी पावर और परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होती है। अगर आप अपने एमटीबी में एक hydraulic disc brake इंस्टॉल कर लेते हैं तो आपका साइकिल बिल्कुल पूरा हो जाता है, क्योंकि कहीं ना कहीं साइकिल की जो परफॉर्मेंस होती है वो ब्रेक्स के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करती है। तो आज के इस वीडियो में हम बस आपको एक hydraulic disc brake की अनबॉक्सिंग कर कर दिखाएंगे, उसकी क्वालिटी कैसी है वो भी हम आपको चेक कर कर बताएंगे। अगर आप इसकी इंस्टॉलेशन वीडियो भी देखना चाहते हैं तो बस आपको कुछ नहीं करना है, हमारे कमेंट बॉक्स में आकर आपको कमेंट करना है। तो आप लोगों के ही डिमांड पर हम hydraulic disc brake की अनबॉक्सिंग कर कर आज आपको दिखा रहे हैं। तो बस आपको क्या करना है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आप लोगों में से बहुत ज़्यादा ऐसे हमारे व्यूअर्स हैं जो कि हमारे रेगुलर वीडियोस को देखते हैं, लेकिन अभी तक आप हमारे चैनल को उन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है। तो यार ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं इसी प्रकार की साइकिल से रिलेटेड वीडियोस आप लोगों के लिए रेगुलर लाता रहता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। doinminutes के एप्लीकेशन से डिस्क ब्रेक को ऑर्डर करने पर आपको कुछ इस प्रकार की एक पैकेजिंग मिलती है। देख सकते हैं काफ़ी खूबसूरत पैकेजिंग है। तो चलिए हम इसे जल्दी से अनबॉक्स करते हैं। तो यहाँ पर से हम इसे कट कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं बॉक्स को ओपन करने पर यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि जो इसकी ब्रांड है वो Starlit है। ये Starlit के hydraulic disc brake है जिसकी हम आज आपको अनबॉक्सिंग कर कर दिखा रहे हैं। वैसे तो जो डिस्क ब्रेक होती है और भी कई कंपनीज की आती है, जैसे आप शिमानो की हो गई, tektro की हो गई, और भी कई सारे चाइनीज़ ब्रांडेड की ब्रांड की भी जो hydraulic disc brake है आती है। लेकिन आज जो हम लोग कवर करने वाले इस वीडियो में वो है Starlit के hydraulic disc brake. चलिए इसे जल्दी से ओपन करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं बॉक्स को खोलते ही आपको यहाँ पर दो डिस्क ब्रेक दिख रहे होंगे, यानी फ्रंट एंड रेयर दोनों के यहाँ पर डिस्क ब्रेक है। तो सबसे पहले हम बॉक्स में से एक डिस्क ब्रेक को निकाल लेते हैं बाहर। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे ही अपने बॉक्स में से हमने डिस्क ब्रेक को निकाला है, ये वाला जो साइड है आपको लेफ्ट साइड का दिख रहा होगा, यानी कि आपके पीछे वाले ब्रेक का है ये। और यहाँ पर आपको इसकी हाउसिंग दिख रही होगी कि इसकी हाउसिंग काफ़ी ज़्यादा छोटी है। और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि इसकी ब्रेक कैलिपर कैसी है।
नॉर्मल वाले से बिल्कुल भी एकदम छोटी है, कॉम्पैक्ट है, स्लिम है। और इसमें आपको क्या-क्या छोटी-छोटी चीज़ें देखने को मिलती है हम यहाँ पर आपको दिखा देते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं एक बोल्ट लगा हुआ है जो कि यहाँ पर आपको दिखेगा, एलन बोल्ट है। इसे आप लूज़ करना होगा आपको और आपको इसे अपने हैंडल बार के अंदर लगाना होगा। दूसरा यहाँ पर एक, यहाँ पर आपको एक और बोल्ट दिखेगा। ये वाले बोल्ट को टाइट करने से आपका जो लीवर है वो एडजस्ट हो जाता है, कुछ इस तरीके से आपको दिख रहा होगा। तो ये जो है हैंडल बार में लगाने के बाद आपको एडजस्ट करना होता है। यहाँ पर आपको एक और बोल्ट दिख रहा होगा, ये वाले बोल्ट को खोलने के बाद आपको क्या करना है, ऑयल अगर आप में कम है या फिर आपको इसकी जो फीडिंग करनी है ये वाली बोल्ट को खोलकर करना होता है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आपको इसकी जो हाउसिंग है, हाउसिंग जिसके अंदर ऑयल होती है, एक्चुअली फ्लू, फ्लूइड होती है, अगर आप इसकी फ्लूइड को चेंज करना चाहते हैं, चेंज करना चाहते हैं या फिर आप इसकी जो हाउसिंग है उसे रिप्लेस करना चाहते हैं, होस पाइप है जो इसको रिप्लेस करना चाहते हैं, तब आपको यहाँ पर वाले जो बोल्ट है इसे खोलना होता है। तो अभी हम इसे बंद कर देते हैं और दूसरे साइड में हम आपको दिखाते हैं इसकी कैलिपर। इसकी कैलिपर कैसी होती है तो बेशक आप यहाँ पर देख सकते हैं इसके अंदर एक पैड लगी हुई थी, आपको हम यहाँ पर दिखाते हैं। ये देखिए दो पैड के बीच में ये कुछ इस तरीके से लगी हुई थी। तो और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके अंदर की पैड आपको कैसी दिख रही है और इसकी जो कैलिपर है काफ़ी ज़्यादा हेवी है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और हम जैसे ही इसे प्रेस करते हैं आपको हम दिखा देते हैं कि अगर मैकेनिकल वाली जो हाइड्रोलिक ब्रेक होती है उसमें सिर्फ एक पैड ही रोटेट करता है आगे या पीछे, लेकिन हाइड्रोलिक वाले में आपको यहाँ पर दिखेगा कि दोनों पैड्स मूव करेगी। ये देखिए यहाँ पर दोनों पैड्स है जो एक साथ मूव करती है। यही सेम आपको फ्रंट वाले में भी दिखेगा। तो फ्रंट वाले में जो होस पाइप है यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, जो कि हाउसिंग होती है, वो आपको काफ़ी ज़्यादा लंबी दिख रही होगी। तो ऐसा ज़्यादातर हाइड्रोलिक ब्रेक्स में ही आपको देखने को मिलता है, क्योंकि ये जो हाइड्रोलिक ब्रेक्स है ये यूरोपियन स्टैंडर्ड के अनुसार बनती है, इसलिए इसकी जो राइट वाली होती है जो कि फ्रंट ब्रेक होती है उसकी हाउसिंग ज़्यादा लंबी होती है और पीछे वाली की हाउसिंग छोटी होती है। तो आप इसे इंस्टॉलेशन करने के बाद अगर आपके पास किट है तो आप इसकी होस पाइप यानी हाउसिंग वायर को यहाँ पर से खोल कर चेंज कर सकते हैं, यानी कि आप रिप्लेस कर सकते हैं, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है। लेकिन ज़्यादातर आप देखेंगे कि 90% अप्रॉक्स आपको कुछ इस टाइप का ही मिलेगा hydraulic disc brake. इसकी भी कैलिपर बिल्कुल सेम है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद बॉक्स में यहाँ पर आपको कुछ बोल्ट्स मिल जाते हैं। ये बोल्ट्स आपको इंस्टॉलेशन के दौरान आपको काम आएगी। आपको अपनी जो कैलिपर है उसे फ्रेम में माउंट करने के टाइम।
उसके बाद यहाँ पर आपको दो डिस्क रोटर भी मिल जाता है। चलिए डिस्क रोटर भी हम खोल कर दिखा देते हैं। काफ़ी ज़्यादा हेवी है ये। नॉर्मल वाली जो मैकेनिकल disc brake वाली रोटर होती है उससे थोड़ी सी ये मोटी है और हेवी है। सेम आपको उसी साइज़ का यहाँ पर भी मिल जाता है। ये अप्रॉक्स 160 mm का डिस्क रोटर है। आप यहाँ पर देख सकते हैं इसकी क्वालिटी कैसी है। तो यहाँ पर आपने देखा कि एक hydraulic disc brake की किट में आपको क्या-क्या देखने को मिलता है और इसकी क्वालिटी कैसी है। मुझे तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। आफ्टर इंस्टॉलेशन हम देखेंगे कि ये वर्क कैसी करती है। यहाँ पर तो हमें क्वालिटी देखने में काफ़ी सही लग रही है। तो इस वीडियो में बस आज इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। चैनल पर नए हैं या फिर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। अगर ये वाली आप हाइड्रोलिक ब्रेक्स को Purchase करना चाहते हैं तो मैं इसका परचेजिंग लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां पर आप जाकर इसे Purchase कर सकते हैं। और इसकी प्राइस की बात करें जो कि इसकी एमआरपी है, टाइम के साथ ये चेंज होती रहती है, फिर भी मैं आज के डेट के अनुसार इसकी जो प्राइस है वो आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पर इसकी एमआरपी है और ये टाइम के साथ चेंज होते रहती है। तो प्राइस कभी भी एमआरपी देख के Purchase करने ना जाएँ। आप देखें कि वीडियो कितनी ज़्यादा पुरानी है। तो फिर चलिए मिलते हैं हम लोग अपनी नेक्स्ट वीडियो में।